Hello friends, welcome back to another reaction video. So दोस्तों 10 मिनट निकालो और पॉडकास्ट को एंड तक ज़रूर सुनो, बिकॉज आपने अगर एक भी लाइन स्किप कर दी तो आप कहीं ना कहीं मज़ा स्किप कर दोगे। और मैं चाहती हूँ कि सर्दी में ठंड के साथ साथ आपको मज़ेदार पॉडकास्ट भी सुनने को मिले, ताकि आपकी सर्दी मैं थोड़ी कम तो नहीं कर सकती, बट हाँ सर्दी में भी आप लोगों को फुल एंटरटेन ज़रूर कर सकती हूँ। तो इसीलिए पॉडकास्ट को एंड तक ज़रूर सुने। तो आइए शुरू करते हैं आज का रिएक्शन। सो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि जब से टरा मैडम से मैडम की हुई थी इंसल्ट, उस दिन से मैडम शूट के आसपास भी नजर नहीं आई। और उसी के साथ साथ फैंस की क्यूरोसिटी भी बढ़ गई कि भैया ऐसा तो नहीं है कि मैडम ने शो को ही बॉयकट कर दिया हो। तो उन सभी फैंस के लिए गुड न्यूज़ है कि आपकी मैडम फिर से पहुंच चुकी हैं शूट पे। जी हाँ, वो वापस से नजर आई हैं स्टेज पे। जैसे कि अगर आपको अभी नहीं पता तो मैं आपको क्विकली अपडेट कर देती हूँ कि इस बार जनाब के शो का जो थीम है वो है वेडिंग थीम। तो उसमें सभी कपल्स को बुलाया गया है और तो और जो हमारी होस्ट हैं गौहर खान, उनके भी हस्बैंड वहां पे आए हैं और बाकी के जितने भी कंटेस्टेंट हैं सबके हस्बैंड वहां पे आए हैं, मतलब पेयर आया है। तो इस बार वेडिंग स्पेशल होने वाला है। एंड एज ऑलवेज जनाब के पास और कुछ है नहीं, जनाब और किसी चीज में संपूर्ण नहीं है, सर्वगुण संपन्न तो वो है ही नहीं, बट किसी एक पर्टिकुलर चीज में भी वो संपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी वो घूम फिर के अपना एक ही डांस लेके आ जाते हैं, बॉलीवुड फ्री स्टाइल। तो इस बार अगेन जनाब लेके आए हैं मेहंदी लगा के रचना, रचना मेहंदी लगा के रखना। पता नहीं कितनी बार मेहंदी लगवाएंगे और कितनी बार इनकी जो मैडम है वो मेहंदी रचवाएंगी। तो जनाब की परफॉर्मेंस कुछ इस गाने में होने वाली है। उसी के साथ साथ मैडम भी वहां पे स्पॉट की गई है। और गेस व्हाट, मतलब जहां पे हम लोग हम लोग क्या, जहां पे आजकल दुनिया, आजकल सोसाइटी औरत और आदमी को एक ही दर्जा दे चुकी है। मतलब कौन से ज़माने थे वो मुझे नहीं पता, शायद हमारी दादी नानी के ज़माने, जहाँ पे औरत को आदमी से नीचा बोला जाता था, आदमी के खाना खाने के बाद औरत खाना खाएगी, और सबसे पहले जो इम्पोर्टेंस दी जाती थी वो घर के मर्द को दी जाती थी, क्योंकि उस समय पे घर का मर्द कमा के लाता था तो उसको अलग ही लेवल पे देखा जाता था। लेकिन जैसे जैसे टाइम चेंज हुआ, औरतों ने, लड़कियों ने कदम से कदम बढ़ाया, कंधे से कंधा बढ़ाया, और आज की डेट में अगर आप कंपेयर किया जाए तो ऐसी बहुत सारी फैमिलीज हैं जहां पे आदमी की इनकम से कई ज़्यादा इनकम घर की औरतों की है। तो आज आदमी और औरत दोनों एक ही लेवल पे आ गए हैं। अगर हम लेवल भी ना बात करें ना, तो आजकल आदमियों के अंदर भी इतना प्यार और इतनी रिस्पेक्ट एक औरत के लिए आ चुकी है कि वो अपनी बीवी को कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि मेरी बीवी मेरे आगे थोड़ी सी भी झुके। चाहे आप किसी भी नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली की बात कर लो, अपर मिडिल क्लास फैमिली की बात कर लो, या किसी गरीब फैमिली की भी बात कर लो, वो भी आज की डेट में अपनी बीवी को अपने बराबर का ही समझते हैं। क्योंकि अगर मजदूर भी मजदूरी करता है ना किसी साइट में या किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे, तो उस मजदूर के साथ उसकी बीवी भी काम करती है, तो हुए ना दोनों के दोनों एक बराबर। तो जहां पे हमारा जो देश है वो औरत और आदमी में कोई फर्क नहीं कर रहा है, दोनों को बराबर समझ रहा है, वहीं पे मैडम अपना लेवल कहाँ से कहाँ पहुंचा चुकी हैं। मुझे समझ में नहीं आता कि ये लोग दुनिया से अलग क्यों चलते हैं। अगर सारी दुनिया बोलेगी ना कि ये स्ट्रेट रास्ता है, हमें इस रास्ते पे जाना है, तो मैडम और जनाब बोलेंगे नहीं, हमें तो इस स्ट्रेट रास्ते पे जाना ही नहीं, हमें तो कॉम्प्लिकेटेड रास्ता पसंद है, हमें तो पसंद है वो रास्ता जहां पे भीड़ में मेरे जनाब अलग दिखे। मतलब भीड़ के साथ हमें नहीं चलना, हमें एक अलग रास्ता चूज करना है, भले ही वो रास्ता कैसा भी हो, लेकिन उस रास्ते पे अकेले मैं और मेरे जनाब चमकने चाहिए। मतलब भीड़ का हिस्सा नहीं बनना है, कुछ अलग दुनिया में करना है। तो अलग अगर करने की सोची भी है तो कुछ अलग ऐसा करो कि जिस अलग को देख के लोग तुमसे इंस्पायर हों, जिस अलग को लोग तुमसे करना चाहें। अब ये किस तरीके का अलग है कि बाकी के सारे कंटेस्टेंट जितने वहां पे आए हैं अपनी वाइफ के गले मिल रहे हैं, रिस्पेक्ट दे रहे हैं, एक दूसरे को प्रेस कर रहे हैं, और वहीं पे मैडम नी डाउन होके अपने जनाब के आगे झुक चुकी हैं। अधिकतर आपने ये सब चीजें आदमियों को करते हुए देखा होगा, वो इसीलिए नहीं कि सिर्फ आदमी ही कर सकते हैं, नहीं, लेकिन एक औरत ये सब करती हुई अच्छी नहीं लगती। कुछ पर्टिकुलर चीजें होती है ना जो आदमी करे तो ज्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि पूरी लाइफ पूरी लाइफ में औरत आदमी को बहुत बार स्पेशल फील कराती है, बिकॉज औरत के अंदर वो कॉमन सेंस होती है, आदमियों के अंदर कहीं ना कहीं वो कॉमन सेंस नहीं होती। मतलब मैं ये नहीं बोलती कि वो स्पेशल फील नहीं कराते, बट अपने हिसाब से इतना नहीं सोच पाते डीप डाउन। पर यहाँ पे मैडम एक बार नच के सेट पे मैडम ने यही सेम शेर और शायरी वाला आ, पूरा का पूरा क्रेडिट अपनी जिंदगी का जनाब को उठा के दे दिया, और अब फिर से मैडम वहां पे जनाब के आगे झुकी हुई नजर आई हैं। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में सबसे पहले तो मुझे गेस करके ये बताना आपको क्या लगता है कि वहां पे झुकी हुई दीपिका मैडम ने जनाब से क्या क्या डायलॉग बोले होंगे, या इस बार क्या बोला होगा स्टेज पे, बताइए। देखते हैं कि आप में से कितनों का प्रिडिक्शन सही निकलता है, क्या डायलॉग मारा होगा दीपिका मैडम ने। वेल, मैं अपना बताती हूँ, मुझे लगता है वापस से अपना डार्क सीक्रेट लेके आएंगी, थोड़ा सा रोना धोना, थोड़ा सा ये दिखाएंगी कि मेरे हस्बैंड बाकी सबके हस्बैंड से कितने डिफरेंट हैं, मेरे जनाब बाकी सबके हस्बैंड से कितने बढ़िया जनाब हैं, इन जनाब ने कितना सेक्रीफाइस, कितना कॉम्प्रोमाइज किया है, किस तरीके से मेरी काली जिंदगी को, मेरी काली जिंदगी को गोरी जिंदगी में तब्दील कर दिया है कि आज आप देख लो कि मैं भीड़ में सबसे अलग ही दिखती हूँ, भीड़ में मेरा क्लास ही सबसे अलग दिखता है, मुझे इतना बदल दिया है मेरे जनाब ने। जनाब की माला लेके शुरू होंगी या जनाब की माला लेके खत्म हो जाएंगी, डेफिनेटली यही बोलने वाली है। बेस्ट हस्बैंड, बेस्ट बेटा, बेस्ट पति, और अब बोलेंगी बेस्ट पापा। और डेफिनेटली बच्चे वाला एंगल तो जरूर फिट करेंगी कि किस तरीके से जनाब बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, उसका ध्यान रखते हैं, उसका खेलते हैं, जिस तरीके से दुनिया में सिर्फ एक यही है जो अपने बच्चे से प्यार करते हैं। हालांकि दिखता है हमें कि कितना हार्डली टाइम ये उसके साथ स्पेंड करते हैं, कि जब से वो हुआ है तब से जनाब ने कितना टाइम उस बच्चे के साथ स्पेंड किया है या कितना जनाब को अपने बेबी के बारे में पता है। जो बेबी इन्हें देख के कोई एक्सप्रेशन ही नहीं देता, जो बेबी इन्हें देख के ना हंसता है ना बोलता है, न्यूट्रल हो जाता है, तो उससे पता चलता है कि जनाब कितना स्पेंड करते होंगे टाइम। वेल, मुझे ये सब चीज़ देख के इतना ऑकवर्ड लगता है, पता नहीं इन लोगों को ऑकवर्ड क्यों नहीं लगता, इन मैडम को ऑकवर्ड क्यों नहीं लगता। वहां पे बैठ के जजेस को भी ये चीज़ें ऑकवर्ड लगती हैं, इसीलिए मजबूरी में टरा मैडम ने इन्हें टोका था क्योंकि इन्होंने अति मचा दी थी। और अब फिर से स्टेज पे आके वही गंवारपंती करना नहीं, अब क्या क्या पकाऊ डायलॉग वहां पे मारने वाली है। उसके अलावा एक चीज और नोटिस करना कि जो ग्रुप फोटो आई है ना, उस ग्रुप फोटो में ना तो पिपिका मैडम है और ना ही जनाब है। हालांकि वो पूरी कंटेस्टेंट की एक ग्रुप फोटो है, मैं लगा भी दूंगी यहाँ पे आप सबके लिए, लेकिन उस ग्रुप फोटो के अंदर मैडम और जनाब नजर नहीं आ रहे, मिसिंग मिसिंग। हस्बैंड वाइफ को एक दूसरे को हमेशा कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए। इस चीज को मैं गलत नहीं बोलती कि किसी भी बीवी को अपने पति की तारीफ नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए, क्योंकि अगर पति पत्नी की तारीफ कर सकता है तो पत्नी भी पति की तारीफ कर सकती है। क्योंकि शादी के रिश्ता चलाने के लिए दोनों की ही इक्वल मेहनत लगती है, राइट? तो अगर प्रेस करो तो दोनों को करो, लेकिन यहाँ पे पिपिका मैडम की जिंदगी की सुई उल्टी चलती है। इन्होंने हमेशा से ही अपने जनाब को ही प्रेस किया है, लेकिन जनाब के मुंह से पिपिका के लिए कभी आपने प्रॉपर तरीके से एक लाइन भी नहीं सुनी होगी कि कभी उन्होंने उनको अप्रिशिएट किया होगा। तो हमेशा ऐसा क्यों? पिपिका मैडम सिर्फ और सिर्फ जनाब की ही बड़ाइयां मारती रहती हैं। पिपिका मैडम छोड़िए, इनकी पूरी की पूरी फैमिली सिर्फ जनाब की ही बड़ाइयां मारती रहती हैं। ऐसा क्यों? ये लोग जान के ये सब करते हैं या ये लोग प्रेशर में ये सब करते हैं, या जनाब का इतना दबदबा है कि जनाब अपने ऊपर आज भी या, या तो जनाब आज भी उस दौर में जी रहे हैं जिस दौर में बीवियों को कोई हक नहीं होता तारीफ बटोरने का, जिस दौर में मजाल है कि बीवी की कोई तारीफ कर दे। लगता तो ऐसे ही है कि उसी दौर में ये जी रहे हैं जहाँ पे सिर्फ पति पति और पति ही चमके। वेल, यहाँ पे अगर मैडम इतना प्रेस करती भी हैं, इतना कॉम्प्लीमेंट करती भी हैं, तो जनाब भी तो रोक के बोल सकते हैं, अरे स्टॉप स्टॉप, इतनी मेरी तारीफ क्यों कर रही हो, ये सब कुछ तुम डिजर्व करती हो। लेकिन कभी भी जनाब के मुंह से झूठे मुंह ऐसा निकला नहीं होगा। अब मुझे समझ में नहीं आता कि वाकई में कोई औरत इतना ज़्यादा अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकती है, जबकि ये सबको पता है कि आज जनाब की जो स्टेटस है, आज जनाब का जो नाम है, वो because of पिपिका मैडम ही है। भले ही इंडस्ट्री में दोनों ने साथ में काम किया हो, लेकिन जो नाम और जो शोहरत पिपिका मैडम ने हासिल करी थी वो जनाब ने नहीं की थी। वो मानो या ना मानो एक शो की विनर रह के आ चुकी हैं। इस शो में जाने के लिए लोग आज भी, बहुत से लोग आज भी तरसते हैं। खैर अब तो वो शो भी बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है, बट उस समय पे उस शो में जाने के लिए भी लोग तरसते थे, तो मैडम उस शो की विनर रह चुकी हैं। कहीं ना कहीं इनका नाम है और इन्हीं के नाम की बदौलत आज इनकी पूरी फैमिली स्टेबल और सेटल्ड है। और वहां पे सिर्फ मैडम के मुंह से अपने पति की ही तारीफ करवाना या अपने सास ससुर की ही तारीफ करवाना या अपनी ननद की ही तारीफ करवाना, इतना ज्यादा प्रेशर में उस औरत को रखा गया है, या वो वाकई में इतना दिल से करती है? मतलब कभी कभी ऐसा लगता है कि सब कुछ फेक है बिकॉज़ मैं मान ही नहीं सकती कि कोई औरत कभी ये ना चाहे कि उसकी भी कोई तारीफ़ करे या उसके लिए भी कोई कुछ अच्छा बोले, जबकि उसे दिल से पता है कि उसने कितना किसी फैमिली के लिए किया हो। क्या वो नहीं सुनना चाहती होगी अपने लिए तारीफ़ के दो शब्द? बिल्कुल सुनना चाहती होगी। तो क्या ये सब जनाब का प्रेशर है या अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने के लिए ये सब मैडम कर रही हैं? वेल, इसमें सच क्या है, झूठ क्या है, तो मैडम की अंतरात्मा ही जाने कि वो ऐसा क्यों कर रही हैं। बट वो जैसा कर रही है ना, ये सोसाइटी के लिए सही नहीं है, बिकॉज़ इनका देखा देखी बहुत सारी फैमिली में ना इन चीज़ों का असर पड़ता है। क्योंकि आप एग्जाम्पल सेट करने की कोशिश करते हो, बट एक गलत एग्जाम्पल, एक रॉन्ग एग्जाम्पल अपनी सोसाइटी में, जिसकी वजह से बहुत सारे घर में कलेश हो सकता है, बहुत सारे घरों में कंपैरिजन हो सकता है। लेकिन लोग ये नहीं जानते कि दीपिका मैडम की निजी ज़िंदगी में, पर्सनल ज़िंदगी में क्या चल रहा है। बट ये ज़रूर देखा जाता है कि देखो इसने कितना कॉम्प्रोमाइज़ किया है, कितना सेक्रीफाइस किया है, कितनी तारीफ करती है। और चार लोग अगर इस चीज़ से इन्फ्लुएंस हो गए तो वो भी अपनी वाइफ को इसी तरीके से ट्रीट करने लग जाएंगे। वो भी यही अपनी वाइफ को बोलेंगे कि भैया स्टेज पे हमसे गले मत मिलना, हमारे आगे झुकना। क्योंकि अब ये लोग नए नए निब्बा निब्बी तो है नहीं है, आराम से इनका अफेयर के इतने साल निकाले, उसके बाद शादी के इतने साल निकाल चुके हैं, तो अब ये सब चीज़ें ना इनकी एज के अकॉर्डिंग और इनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इन पे सूट नहीं कर रही निब्बा निब्बी वाली हरकत। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोगों को ये सब सुन के कैसा लगा और आप लोगों का क्या कहना है इस चीज़ के बारे में। क्या आपको लगता है कि एक औरत को अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और अपने आप को भुला के सिर्फ और सिर्फ अपने आप को अपनी फैमिली के लिए, अपने हस्बैंड के लिए इतना डिवोट कर देना चाहिए कि वो अपना खुद का अस्तित्व ही भूल जाए? अगर आप लोग इस चीज़ से अग्री करते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। Thanks for watching EarthMomdehradun.